हेलो एवरीवन, एक बार आपका फिर से स्वागत है हमारे YouTube चैनल Sanskrit Point पर। हम आज पढ़ रहे हैं हरिश्चंद्रोपाख्यान का चतुर्थ खंड, या फिर हम कहें ऐतरेय ब्राह्मण में रचित जो है कौन सा तैंतीसवां अध्याय शन शुनःशेप या फिर हरिश्चंद्रोपाख्यान का चतुर्थ खंड आज हम पढ़ेंगे। वन टू थ्री हम ऑलरेडी कर चुके हैं, आज हम करते हैं चतुर्थ। चलिए तो प्रारंभ करते हैं। हमने तृतीय कहाँ अंतिम किया था? तृतीय में हमने अंतिम किया था कि कौन शुनःशेप को ले आया है रोहित, और उसने कहा है कि पिताजी मैं अब यज्ञ जो है वो वरुण राजा का जो यज्ञ है वो इसके माध्यम से करूंगा। अर्थात शुनःशेप जो है किसका, अजीगर्त का पुत्र है जो शुनःशेप, उसके द्वारा मैं आपका जो आपको मुक्ति दिला, आपको क्या स्वस्थ करने के लिए जो यज्ञ करूंगा वो करूंगा, क्योंकि वरुण ने उनको पकड़ लिया था तृतीय में, है ना। चलिए तो प्रारंभ करते हैं। क्या कह रहे हैं? हरिश्चंद्र से राजा असूयानुष्ठानम दृश्यति। अब कौन सा राजा हरिश्चंद्र का जो यज्ञ चल रहा है, अर्थात जो राजा हरिश्चंद्र कर रहे हैं, किसके लिए? विष्णु के लिए, वरुण के लिए जो कर रहे हैं, तो वो यज्ञ अब यहाँ पे चल रहा है। तस्य है विश्वामित्रौ होता आसीत जमद अग्नि उधर्वयु वशिष्ठौ ब्रह्मा अयास्य उद्गाता। क्या कह रहे हैं? तस्य, तस्य तात्पर्य उस यज्ञ के, तस्य उस कौन सा जो वो यज्ञ कर रहे हैं, उस यज्ञ में विश्वामित्र जो हुए वो कौन बने? होता, होता विश्वामित्र हुए। और क्या है? जमदग्नि उधर्वयु वशिष्ठो अहम, जो जमदग्नि थे, जम, जदमग्नि, जमदग्नि थे वो उधर्व्यु हुए, और जो वशिष्ठ हैं वो ब्रह्मा। और क्या कह रहे हैं? आयस्य उद्गाता, और जो ऋषि हुए वो कौन? उद्गाता बने। ओके, एक बार फिर से देखते हैं। उस यज्ञ में विश्वामित्र होता बने, जमदग्नि उधर्व्यु, वशिष्ठ ब्रह्मा और अयस्य ऋषि उद्गाता हुए। तस्मा उपाकृत्य नियुक्तारम न विदु स हुआ च अजीग्रत सोवयसी। क्या कह रहे हैं? तस्मा अर्थात उस यज्ञ में जो वो यज्ञ कर रहे थे उसमें क्या हुआ? नियोक्तारम अर्थात किसके लिए? बांधने के लिए, बांधने के लिए न विदु कोई भी नहीं मिला। भाई जब उन्होंने किसको, शुनःशेप को स्वीकृत कर लिया, तो जब यज्ञ में उसको बांधने के लिए गए तो उसको बांधने के लिए शनु शुनःशेप को बांधने के लिए कोई नहीं मिला, न विदु कोई नहीं मिला। स हुवाच अजीग्रत सोवयसी, तब सोवयसी, सोव्यसी कौन है? सोवी, सोव्यस वंश से जो है कौन? सो, सोव्यस के पुत्र अजीग्रत ने, अजीग्रत ने क्या कहा? अजीग्रत बोले, अजीग्रत ही बोले था। जो शुनःशेप के पुत्र, शुनःशेप के पिता थे वह अजीग्रत ही खुद बोले। एक बार देखिए, तस्मा उस यज्ञ में नियोक्तारम बांधने के लिए पशु रूप जो पुरुष था अर्थात शुनःशेप था उसको बांधने के लिए कोई नहीं मिला। तब कौन? अजीग्रत ही बोले, सोव्यसी अजीग्रत ही बोले। क्या बोले? मैं मिहाब परम शतम दत्ताम अहमेन नियुक्षम नियुक्ष्यामिति। क्या कह नियुक्ष्याम इति। क्या कह रहे हैं वो? अहमेन, मैं ही नियुक्ष्यामिति बाँध दूँगा। शतम सो दत्वम गाय अहमेन मुझे दे दे। अगर आप मुझे सौ गाय दे दे तो मैं ही बाँध दूँगा, अर्थात मैं ही जो पशु रूपी पुरुष है उसको बाँध दूँगा। तस्मा अपरम शतम ददौ, तो उन्होंने उनको सौ गायें दे दी। ददौ दे दी, शतम सौ, सौ गायें दे दी। तम नियोज्य, तो उन्होंने क्या किया? बाँध दिया। पुरुष रूपी जो पशु था शुनःशेप, उसको यज्ञ के लिए बाँध दिया। एक बार आसान देख लेते हैं। उस यज्ञ में विश्वामित्र होता हुए जमदाग्नि उदरव्यु वशिष्ठ ब्रह्मा और ऋषि उद्गाता हुए। जब बांधने के लिए कोई नहीं मिला तब अजीग्रत ही बोले, आप मुझे सौ गाय दे दे, मैं बाँध दूँगा। उस पर उन्हें सौ गायें दे दी, तब उन्होंने पशु रूपी पुरुष को बाँध दिया। अब आगे देखते हैं। हम्म, आगे क्या है हमारा? थोड़ा सा धुंधला हो रहा है, बुक बहुत पुरानी है, आशा करते हैं आप थोड़ा सा ध्यान से पढ़ेंगे तो समझ में आ जाएँगे। और बाय एनी चांस अगर आपकी वीडियो क्लियर नहीं हो रही है तो यहाँ पर देखिए, यहाँ पर तीन डॉट होते हैं वीडियो में, आप उसको टैप करके नीचे क्वालिटी में जा करके उसको थोड़ी सी क्वालिटी बढ़ा सकते हैं, तो आपको वीडियो क्लियर हो जाएगी। चलिए अब हम आगे का देखते हैं। तस्मा उपाकृत्या नियुक्ताय अप्रत्याय प्रयागिन कृत्य विशिस्तारम न विदेशौ। अब क्या हुआ? उसकी स्वीकृति तो कर ली गई। अभी उन्होंने बांधने के लिए कहा था तो उसे बांधना था, तो क्या है? उप, उपाकृत्य उसकी स्वीकृति तथा नियुक्ता नियोजन हो जाने पर, तस्या किसकी? शनुशेप की क्या स्वीकृति और नियोजन हो जाने पर क्या हुआ? अप्रता अप्राई अप्री अर्थात आप्री नामक जो छंद हैं, आप्री नामक कितने? ग्यारह छंद होते हैं। आप्री नामक जितने इसमें बनाए गए हैं तो वो कितने छंद लिए गए हैं? आप्री नामक ग्यारह छंद लिए गए हैं। उसी को इन्होंने यहाँ पे क्या कहा है? आप्री। आप्री है वो, हम्म, क्या कह रहे हैं? आप्री नामक ग्यारह छंद जो थे, उसके बाद क्या हुआ? उसके द्वारा प्रयाग्नि कृत्य अर्थात पूजा हो जाने पर, हम्म, प्रयाग्नि प्र पूजा और अग्नि, अग्नि की प्रदक्षिणा, अग्नि की प्रदक्षिणा समाप्त होने पर फिर क्या हुआ? विश्व सितारम न विदोषो, वध करने वाला नहीं मिला। अब क्या हुआ? वध करने वाला न विदु, कोई मिला ही नहीं। एक बार फिर से समझने का प्रयास कीजिए। तस्य उसकी स्वीकृति हो जाने पर और नियोजन हो जाने पर, अप्रति नामक ग्यारह छंदों के द्वारा पूजा हो जाने पर, अग्नि की प्रदक्षिणा समाप्त होने पर विशसितारम न विदेशो कोई भी वध करने वाला नहीं मिला था। जो पशु रूपी पुरुष है उसका वध करने वाला कोई नहीं मिला। अब देखिए एक पॉइंट आता है कि भाई क्यों नहीं मिल रहा था। मेन इंपॉर्टेंट चीज ये थी कि आखिरकार कोई क्यों नहीं एक्सेप्ट कर रहा था कि मैं बांध देता हूँ शुनुशेप को, भाई आखिरकार उसको यज्ञ में ही तो बांधना था और यज्ञ में ही वध करना था। एक्चुअली किसी कोई इसीलिए रेडी नहीं हो रहा था क्योंकि शुनुशेप क्या था, ब्राह्मण था, और अगर ब्राह्मण की हत्या के लिए कोई आगे चलेगा तो क्या होगा, वो पाप का भागीदार हो जाएगा। यज्ञ तो सफल हो जाएगा परंतु ब्राह्मण की हत्या के लिए यज्ञ में ही भले ही हो वो, तो वो उसका क्या हो जाता, पाप का भागीदार हो जाता। इसीलिए कोई भी वहां पर ना तो बांधने वाला मिल रहा था और ना ही क्या मानने वाला भी नहीं मिल रहा था। फिर स होवाच अजीग्रत सोव्यसी, फिर से जो सोव्यत अजीग्रत थे वो ही बोले, महयाम शताम दत्ताम अहमीन विशांसिम इति, अर्थात वही पुराना शताम सो दत्ताम दे दो, मुझे सो गाय दे दो, अहमीन मैं ही वध कर दूंगा, मैं ही जो पशु रूपी पुरुष है उसका वध कर दूंगा। फिर क्या हुआ, तस्मा परम शतम ददु, वही उन्होंने उसको शताम सो गाय दे दी। सो अयसी निशान एआई, फिर क्या हुआ, वह निशान किसकी, तलवार की धार तेज करता हुआ आया। यहाँ पे अस्सी, अस्सी का तात्पर्य होता है तलवार, वह तलवार की धार तेज करता हुआ ए आए आया। एक बार देख लेते हैं ऊपर से, हम्म, क्या है, उसकी स्वीकृति तथा नियोजन हो जाने पर अप्रति नामक छंद के द्वारा पूजा होने पर, अग्नि की प्रदक्षिणा होने समाप्त होने पर वध करने के लिए कोई नहीं मिला। फिर अजिग्रथ ही बोले, मुझे आप सौ गायें दे दे, मैं ही <coughs> सॉरी मैं ही वध कर दूंगा। उस पर उन्होंने उसे सौ गायें दे दी और वह तलवार की धार तेज करता हुआ आया। अब आगे देखते हैं आगे क्या हुआ, आगे क्या होता है देखते हैं। हम्म, हम्म, क्या हो रहा है आगे। हम्म, अथम है शनुशेप ईश्वान चक्रे। अब क्या हुआ, अथम इसके बाद शनुशेप ईक्षा चक्रे, शनुशेप ने विचार किया। अब क्या हुआ, अब शनुशेप तो ये सब देख रहा है कि भाई लो मुझे दे भी दिया यज्ञ के लिए उन्होंने, अब मुझे बांध भी दिया यज्ञ में और अब मुझे मारेंगे भी। हम्म, तो ये शनुशेप ने विचार किया। अब मानुष में वही माँ विषयंती, अमानुष अर्थात जो मनुष्य नहीं है, कौन पशु के समान ये मुझे मार देंगे, अर्थात मेरा वध कर देंगे। भाई ये सब जो लोग हैं मानुष पशु के समान मेरा वध कर देंगे। हंता अहम देवता उपधावमिति, क्या कह रहे हैं? हाँ, अहम मैं देवता देवताओं की उपधावमिति प्रार्थना करता हूँ। चलो तो भाई मैं जो देवता है उनकी प्रार्थना करता हूँ, शायद वही मुझे अपने आप छुड़ा ले या कोई उपाय मिल जाए। से प्रजापति में प्रथम देवतानुपासम सारम। तब क्या हुआ? प्रजापति सबसे पहले उन्होंने किसको? देवताओं में सबसे पहले प्रजापति की उपासना की। प्रजापति में प्रजापति एवं सबसे पहले उन्होंने प्रजापति की उपासना की। यार यहाँ पे उपासना सबसे पहले देवताओं में उन्होंने प्रजापति की उपासना की। कस्य नूनम कतम कतमस्य अमृतानाम इत्य अर्चर्य, इस आर्चरी के, इस अर्चर्य अर्थात इस मंत्र के द्वारा कस्य अर्थात कस्य नूनम कतम अस्य अमृताम, अभी किसका अमर जीव हो, अर्थात क्या कह रहे हैं वो? देखिए ये जो हमारी है ये क्या है? प्रजापति के लिए जो उपासना की जाती है वो है। तो वो क्या कह रहे हैं कि अभी किसका अमर जीवों में किसका, कस्य किसका, अभी नूनम, अभी नूनम बेशक होता है हमारी दे, देवी उसमें। यहाँ पे वो कह रहे हैं कि अभी किसका और क्या है जीवों में किसका, ये जो हमारी एक ऋचा है आचार्य, इसके द्वारा उन्होंने प्रजापति की प्रार्थना प्रारंभ की। चलिए आगे देखते हैं, आगे देखते हैं आगे क्या हुआ, आगे क्या कह रहे हैं वो। हम्म, तम प्रजापतिरुवाच, तब प्रजापति बोले, तब प्रजापति भाई उनकी उपासना करे थे तो वो प्रजापति आए और बोले, अग्नि ने अग्नेव देवानाम न आदिष्ट मेव उपाध्यति। क्या है? देवानाम देवताओं के सबसे निकट जो है वो कौन है? अग्नि ही है। अर्थात जब यज्ञ किया जाता है तो अग्नि के माध्यम से ही देवताओं को जो हवि है वो पहुंचती है। तो वो कह रहे हैं, प्रजापति आए और बोले देवताओं के सबसे अधिक निकट अग्नि है। उन्होंने तो कह दिया, फिर क्या हुआ? उन्हीं की प्रार्थना करो, सो अग्नि उपसारम, अग्नि की ही प्रार्थना करो। अब इस ऋचा के माध्यम से वो क्या करने लगे? अग्नि की प्रार्थना करने लगे। अग्नि वह प्रथमस्य अमृता नाम इत्यमे चर्चा, हम लोग अम अमरों में प्रथम अग्नि देव का, अर्थात ये जो एक ऋचा है, ये देखिएगा आप इसमें जो पूरा खंड है उसमें ऋचाएं, बहुत सारी ऋचाएं का प्रयोग किया गया है। हर एक देवता के लिए अलग ऋचाएं हैं, परंतु उन्होंने ऋचा पूरी नहीं लिखी है, सिर्फ थोड़ी थोड़ी ऋचा लिखी है। और वो हमें बता रहे हैं कि इस इस ऋचा के माध्यम से उन्होंने क्या किया है? अग्निदेव को प्रार्थना की है। तो वो इसी ऋचा के माध्यम से कह रहे हैं कि हम लोग अमरों में प्रथम अग्निदेव का, इतना सा लिखा उन्होंने सिर्फ प्रथम अमर, अमर जो अमरता में प्रथम है उन अग्निदेव को हम प्रार्थना करते हैं। ये हमारी ऋचा चल रही है। एक बार देखिए, से प्रजापति ने कहा देवताओं के सबसे ज्यादा क्या है, निकट अग्निदेव ही है, उन्हीं की पूजा करो। इस पर ऋचा में अग्नि की, उन्होंने अग्नि की प्रार्थना करने लगे कि हम लोग अमरता में प्रथम अग्निदेव को, इस तरह से वो प्रार्थना करने लगे। अब नेक्स्ट देखते हैं, नेक्स्ट आगे क्या हुआ। अब फिर क्या हुआ, तम अग्निरुवाच, तब अग्नि बोले। अब अग्नि की उन्होंने प्रार्थना की तो अग्नि बोले, सविता वही प्रसावन ईश है, प्रसवान ईश है, प्रसावनम ईश है, तमे उपाध्वती। क्या कह रहे हैं अग्नि बोले, सविता प्रसाव, प्रसावनाम अर्थात प्रेरणाओं के ईश है स्वामी सविता हैं, आप उन्हीं की प्रार्थना करो। तमे उपाध्यति, उन्हीं की प्रार्थना करो। स सविता उपस, सविताम उपसारम, अब वो सविता की प्रार्थना करने लगे। अभित्वा देवः सविता, क्या कह रहे हैं, हे देव सविता इत्येन त्रित ऋचेन, इस ऋचा से उन्होंने सविता की प्रार्थना शुरू कर दी। क्या हुआ देखिए, ये फिर अग्नि आकर के बोले कि तुम जो क्या है प्रेरणाओं के स्वामी है सविता, उनकी प्रार्थना करो। फिर उन्होंने सविता की प्रार्थना शुरू कर दी। वो कहने लगे, इस ऋचा के माध्यम से उन्होंने सविता की प्रार्थना की। अब आगे देखते हैं आगे क्या हुआ। हम्म, आगे क्या हुआ, तब सविता उवाच, फिर सविता आए और सविता बोले, वरुणाय व यज्ञ नियुक्तो असि, भाई राजा वरुण के लिए बांधे गए हो, अर्थात भाई तुम्हारा जो नियुक्ति हुई है वो राजा वरुण के लिए हुई है। तमेव उपाध्यति, तुम उन्हीं की प्रार्थना करो। स वरुण राजा नाम उपासारतम उत्तराभिषेर त्रिशंता। फिर क्या हुआ, वरुण राजा, फिर वरुण राजा की स्तुति की उन्होंने, और कितनी कितनी पूरी 31 ऋचाओं का संग्रह है उन्होंने। ये है ना हमारा एकम त्रिशिता, अर्थात एक और तीन, अर्थात तीन और एक, इकतीस ऋचाओं से उन्होंने वरुण की उपासना की। फिर समझने का प्रयास करिए क्या कह रहे हैं वो। तब सविता बोले कि वरुण राजा के लिए तुम्हारी नियुक्ति हुई है, तुम उन्हीं की उपासना करो। तब उन्होंने वरुण राजा की इकतीस ऋचाओं में उपासना की। किसके, किस प्रकार? ऋग्वेद से लिया उन्होंने छह से लेकर पंद्रह तक, ये हो गई हमारी दस ऋचाएं। और फिर ये पूरा खंड प्रथम का चौबीसवां पूरा, पच्चीसवां पूरा, इस प्रकार से उन्होंने इकतीस ऋचाओं के संग्रह से वरुण राजा की स्तुति की। अब देखते हैं आगे क्या हुआ। पूरा का पूरा जो चतुर्थ खंड है उसमें वो स्तुति कर रहे हैं। अभी देखते हैं आगे क्या होता है। हम्म, अरे बाबा, हाँ, अब क्या हुआ? तम वरुण उवाच, तब फिर वरुण बोले, अग्नि देवानाम मुखम सुहृदयतम। अब देखिए सब के सब देवता उनको कितना घुमा रहे हैं। अभी अग्नि ने कहा था कि तुम सविता की प्रार्थना करो क्योंकि वो प्रेरणाओं के स्वामी है। अब क्या कह रहे हैं वरुण देवता? वरुण कह रहे हैं कि तुम अग्नि देवताओं के क्या है, देवानाम देवताओं के मुख हैं। कौन? अग्नि। अग्नि ही देवताओं के मुख है। और क्या है वो? सबसे अधिक दयालु, हृदयतम अर्थात वो दयालु है। तम नु स्तुतिहाय तवोत्म अक्षणाम इति, उन्हीं की स्तुति करो, अर्थात मुझे छोड़ दो, मुझे छोड़ करके तुम उन्हीं की स्तुति करो। सो अग्नि तुष्टावत उत्तरा भी दर्शित्या। फिर उन्होंने क्या किया? बारह ऋचाओं में विशित्या, एकम विशित्या, बारह ऋचाओं में अग्नि की स्तुति करी। फिर से उन्होंने देखिए एकम विशित्या नहीं, द्वा विशित्या, अर्थात दो और बीस बाईस, बीस और दो बाईस, तो बाईस ऋचाओं में उन्होंने किनकी? अग्नि देवता की स्तुति की। देखिए एक बार, वरुण आए, तब वरुण बोले कि अग्नि देवता क्या है, देवताओं के मुख है, अग्नि ही देवताओं के मुख है और वो सबसे ज्यादा दयालु है, तो मुझे छोड़ करके उन्हीं की प्रार्थना करो। तब उन्होंने बाईस ऋचाओं में अग्नि देवता की स्तुति की। और बाईस ऋचाएं किस प्रकार हैं आप इस प्रकार देख सकते हैं। प्रथम मंडल का छब्बीसवां सूक्त पूरा जिसमें दस ऋचाएं हैं। फिर प्रथम मंडल का सत्ताईसवां सूक्त पूरा जिसमें एक से बारह तक बारह ऋचाएं हैं। इस प्रकार से उन्होंने बाईस। अब उसके बाद क्या हुआ? तम अग्नि उवाच, फिर अग्नि बोले। अभी उन्होंने अग्नि की उपासना की, अब अग्नि बोले, विश्वानु देवस्तुत्याहे तवो अक्षराम इति, अर्थात क्या कह रहे हैं वो? देवताओं की, अर्थात किन की? देवताओं की। और कौन से देवताओं की? विश्वानु, विश्व देवताओं की स्तुतिया स्तुति करो, तवो क्षणाम इति, तो मैं तुम्हें छोड़ दूंगी। अब देखिए अभी तक सब कह रहे थे कि आप इनकी कीजिए वो आपको छुड़ाएंगे, उनकी कीजिए वो आपको छुड़ाएंगे। अब अग्नि देवता क्या कह रहे हैं कि तुम विश्व देवताओं की स्तुति करो तब मैं तुम्हें छोड़ दूंगी। से विश्वंदेव देवता स्तुतिष्ट्वा नमो महा महद्भ्यो नमो आभ्रकेभ्य इत्यार्च्य। तब वह विश्व देवताओं की स्तुति करने लगे। किससे? नमो महाद्भ्य, बड़े लोगों को प्रमाण प्रणाम है, नमो अर्भकेभ्य, छोटे लोगों को प्रणाम है, अर्थात वो जो विश्व के देवता थे उनकी प्रार्थना करने लगे। अब फिर देखते हैं अब आगे क्या होता है। अब छूट जाएंगे क्या वो? चलो देखते हैं। हम्म, अब क्या कह रहे हैं? अरे तम विश्वदेवा उवाच, तब विश्वदेवता बोले, इंद्रौ वे देवानामो इष्ठौ बलिष्ठ सहिष्ठ सत्तम पारिषिणुतुम। क्या कह रहे हैं वो? तमनु स्तुतहार्य तवोक्षमिति। फिर अभी देखिए, अभी तो अग्नि ने कहा था कि तुम उनकी करो, मैं तुम्हें छोड़ दूँगी। विश्व देवता आकर के उन्हें क्या कह रहे हैं? इंद्रो, इंद्र जो है वो देवताओं के देवानाम देवताओं में सबसे अधिक ओजस्वी है, बलिष्ठ है, बलशाली है, सहिष्णु अर्थात सहिष्णु है, और सत्यम सत्य परम है अर्थात सत्य को चाहने वाले हैं, और पारिष्यताम प्रभावशाली है। तुम मेरी स्तुति छोड़ करके उनकी स्तुति करो, अर्थात तुम उनकी स्तुति, तू स्तुत्या है उनकी स्तुति करो, मेरी स्तुति को छोड़ दो। से इंद्र तुष्टवा, फिर क्या हुआ? से इंद्र तुष्टवा यत यत च यत चैति सत्यम सो सोपाम इति चेतनाम सुक्तेनोत्तरस्य च पंचदश भी, पांच और दस पंद्रह। अब उन्होंने पंद्रह रचा, पंद्रह ऋचाओं से किसकी? इंद्र की स्तुति करी। कौन सी? यत च सिद्धि सत्य परम सोम इति। ये जो हमारी एक की है ऋचि, ऋचा है, उसकी लाइन है। इसी प्रकार से उन्होंने किससे? पंद्रह ऋचाओं से किसकी, किनकी स्तुति कर रहे हैं? इंद्र की स्तुति की। यत चैतम, जो कुछ भी, इस प्रकार से जो ऋचाएं थी उससे उन्होंने पंद्रह ऋचाओं से उनकी स्तुति कही। देखिए, तब विश्व देवता ने उन्हें कहा कि इंद्र जो है वो देवताओं में सबसे शक्तिशाली है, ओजस्वी है, बलवान है, सहिष्णु है, सत्य को चाहने वाले हैं और प्रभावशाली है। तुम उन्हीं की स्तुति करो, मेरी स्तुति को छोड़ दो। तब इंद्र, तब उन्होंने इंद्र की स्तुति कितनी पंद्रह ऋच, ऋचाओं में उन्होंने इंद्र की स्तुति की। अब देखते हैं, अब देखते हैं भाई इंद्र, इंद्र क्या उनको छोड़ देंगे? भाई लगातार वो स्तुति करते आ रहे हैं, तो देखते हैं क्या हुआ। तस्मा इंद्र स्तुत्यनाम प्रीतौ मनसा हिरण्यरथम ददौ तम एत्याय प्रत्याय श्व इंद्रौ इति। क्या कह रहे हैं वो? फिर क्या हुआ? तम इंद्र, इस पर इंद्र की स्तुति होने पर, अर्थात उन्होंने इंद्र की स्तुति की, इंद्र की स्तुति होने पर इंद्र ने प्रीति मनसा, मन से प्रसन्न होकर हिरण्य रथम, हिरण्य सोने का रथ दिया उनको। और किससे? मानसिक रूप से उन्होंने उनको मानसिक रूप सामने आके नहीं दिया, वो मन मन में ऋचाएं पढ़ रहे हैं और मानसिक रूप में ही वो उन्हें सोने का रथ दिया। तम एत्य प्रत्याय, फिर क्या हुआ? उन्होंने इस ऋचा के माध्यम से शश्वा इंद्र इति, अर्थात क्या है इंद्र सदैव ही आगे चलेगी। इस ऋचा के माध्यम से उन्होंने उस रथ को प्रत्याय ग्रहण कर लिया। देखिए, तब इंद्र की स्तुति होने के बाद इंद्र ने उनको प्रसन्न होकर मानसिक रूप से हिरण्य रथ अर्थात सोने का रथ प्रदान किया, जो उन्होंने खुशी से, अनुभूति से इस ऋचा के माध्यम से उनको ग्रहण कर लिया, रथ को ग्रहण कर लिया। फिर क्या हुआ आगे देखते हैं। तम इंद्र उवाच, इस पर इंद्र बोले, तम इंद्र उवाच अश्वनौ नु स्तुताय रक्तोश्याम इति सो अश्विनौ तुष्टावत उत्तरेण त्रिचा। अब देखिए, उन्होंने उन्हें सोने का रथ तो प्रदान कर दिया है, लेकिन अभी तक उसको यज्ञ से छोड़ा नहीं है। तब फिर उसके बाद उन्होंने कह, अभी तक सारे जो थे वो एक दूसरे को कह रहे, सारे जो हमारे देवता थे वो एक दूसरे को कह रहे थे, लेकिन अब इंद्र ने उनको सोने का रथ दे दिया। और क्या बोले वो, तम हुआ, तम इंद्र हुआ, इंद्र बोले अश्विनौ युगलो, जो हमारे अश्विनी कुमार हैं उनकी स्तुति करो तो मैं तुम्हें छोड़ दूंगा। तुम अश्विनी युगलों की स्तुति करो तो मैं तुम्हें छोड़ दूंगा। सो अश्विनन्तौ तुष्टावत उत्तरेण ऋचेन। फिर क्या हुआ, उसके बाद अश्विनी ने कितनी, तीन ऋचाओं से, त्रि तीन ऋचाओं के माध्यम से उन्होंने अश्विनी युगलों की स्तुति की, स्तुत्या स्तुति की उन्होंने। अब आगे क्या हुआ, तम अश्विक उच्चवा, तब अश्विनी कुमार आए, अश्विनी जो युगल थे वो आए और बोले उषस नु स्तुह्यम तवोत्र्याम इति से उषस तुष्टावत उत्तरेण ऋचेन। अब अश्विनी कुमार आए और बोले उषा की स्तुति करो तो तुम्हें छोड़ देंगे, त्व स्त्रश्याम था तुम्हें छोड़ देंगे, से उषस तुष्टवा। उसके बाद उसने कितनी, तीन ऋचाओं से, किनकी, त्रिऋचाओं, तीन ऋचाओं के माध्यम से उन्होंने उषा की उपासना की, अर्थात उनकी स्तुति की। आगे देखते हैं आगे क्या हुआ। तस्य हेस, यहाँ पे थोड़ा सा दिख क्लियर नहीं है लेकिन कोशिश कीजिए समझने की। ऋचायम चित्काय विपाशौ मुमुच मुमुचे कन्ये ईश्वांकस्य उद्रम भवित्योमस्यमेव ऋच्योक्तायं विपाशौ समुच्यतग ईश्वांकु असह। अब क्या हुआ, ऐसे देखते हैं। अब देखिए इसके बाद क्या हुआ।
हम्म, तस्य हे उसके बाद जैसे जैसे उनकी एक एक ऋचा चल रही थी कि वो एक एक ऋचा का उच्चारण कर रहे थे, वैसे वैसे ईश्वांक्य से उदर, जो इक्ष्वाकु वंश के राजा हरिश्चंद्र का उदर बढ़ गया था, अर्थात उनका जो पेट में उन्होंने रोग उत्पन्न कर दिया था वरुण ने, वो धीरे धीरे भवुत्यस्म्या एक एक ऋचा के पढ़ने पर जैसे जैसे एक एक ऋचा सम उठ रही थी, वैसे वैसे वो क्या हो रहा था, उनका जो उदर बढ़ा हुआ था वो छूट छोटा होने लगा। और उनके क्या थे, मुमुचे, उनके जो बंधन थे, पार्श्वो जो वो बंधे हुए थे बंधनों में, कौन, शुनशेप, वो धीरे धीरे टूट रहे थे। क्या कह रहे हैं कि जैसे जैसे उसने स्तुति, एक एक स्तुति पढ़नी प्रारंभ की, ऋचाएं पढ़नी प्रारंभ की, वैसे वैसे ही क्या हुआ, इक्ष्वाकु वंश के राजा का हरिश्चंद्र का जो उदर था वो छोटा हो गया और उनके जो बंधन थे वो छूट गए। और फिर क्या हुआ, ऋचुक्तायम विपाशौ समुच्चयद्ग इक्ष्वाकु असह। अंतिम ऋचा बोलते ही, ऋचा उक्तम, जैसे ही उसने अंतिम ऋचा बोली वैसे ही बंधन पार्श्व, जो बंधन थे वो क्या हो गए, खुल गए। और इक्ष्वाकु, जो इक्ष्वाकु वंश के राजा थे वो पूर्ण रूप से निरोगी हो गए, अर्थात स्वस्थ हो गए। फिर से देखिए, जैसे जैसे वो एक एक ऋचा पढ़ रहे थे, उच्चारण कर रहे थे, वैसे ही उनके बंधन खुल गए और इक्ष्वाकु वंश के राजा का जो उदर बड़ा हुआ था वो छोटा होता चला गया। और उनकी अंतिम ऋचा पढ़ते ही, जैसे उन्होंने अंतिम ऋचा पढ़ी वैसे ही सभी बंधन टूट गए, अर्थात खुल गए और इक्ष्वाकु कैसे हो गए, बिल्कुल स्वस्थ हो गए। आगे देखते हैं आगे क्या हुआ। आगे हमारा यहीं पे क्या हुआ, चतुर्थ अंक, ओ सॉरी चतुर्थ खंड समाप्त हो गया। अब देखिए उन्होंने किस किस प्रकार से, अगर संक्षेप में देखें तो क्या क्या हुआ था। बंधे तो थे ही वो पहले से ही, पहले बांधने के लिए कोई नहीं मिल रहा था, फिर अजीग्रत ने कहा कि मैं बांध दूंगा, फिर मारने के लिए कोई नहीं मिल रहा था, तब अजीग्रत ने कहा कि सौ गायें दे दो मैं मार दूंगा, लेकिन वो तलवार तेज करने लग रहे थे। इतने में शुनःशेप ने सोचा लाओ मैं तो ऋचाएं पढ़ लेता हूँ। सबसे पहले उन्होंने पशुपति, हमारे जो प्रजापति हैं उनकी उपासना की। प्रजापति ने कहा कि तुम अग्नि की करो, अग्नि की करो। अग्नि ने कहा उषस की करो। उषस ने कहा कि वरुण ने बांधा है, वरुण की, वरुण की करो। वरुण ने फिर कहा अग्नि की करो। अग्नि ने फिर कहा कि आप इंद्र की करो। इंद्र ने कहा अश्विनी पुत्रों की कर लो। और अश्विनी पुत्रों ने कहा कि तुम किसकी कर लो। अश्विनी पुत्र ने और आगे बता दिया कि भाई आप उनकी कर लीजिए। अश्विनी पुत्र ने आगे बता दिया कि इसी प्रकार से जब वो चलते गए चलते गए चलते गए, अंत में उन्होंने इंद्र ने उनको क्या प्राप्त किया था? सोने का स्वर्ण रथ प्राप्त किया था और इस तरह से उनके बंधन मुक्त होते चले गए एक एक करके और एंड में क्या हुआ? वो भी मुक्त हो गए और जो हमारे इक्ष्वाकु वंश का उदर, इक्ष्वाकु वंश के राजा हरिश्चंद्र का उदर बड़ा हुआ था, जिसके कारण वो ये यज्ञ करने लग रहे थे, वो उनका छोटा हो गया। आशा करते हैं आपको पसंद आया होगा। यदि कोई भी परेशानी, कोई भी दिक्कत है तो आप कमेंट सेशन में लिख करके पूछ सकते हैं। चलिए आज आप एक छोटा सा प्रश्न बता दीजिए कि हमने खंड प्रथम भी पढ़ा है और द्वितीय भी पढ़ा है और तृतीय भी पढ़ा है। नारद ने जब हमने प्रथम खंड पढ़ा था तो नारद ने कितनी गाथाओं में पुरुष का महत्व बताया था, ये आप कमेंट सेशन में लिख के बता सकते हैं। पुत्र का महत्व कितनी गाथाओं में बताया था? धन्यवाद।